नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो I hope कि अच्छे होंगे। तो आज फिर से मैं जुगाड़ वाली और बहुत ही काम आने वाली टिप्स लेकर आई हूँ, टिप्स एंड ट्रिक। तो चलिए दोस्तों, ना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले हमारे चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए देख ही लेते हैं आज का मेरा टिप्स है झाड़ू को लेकर। जैसा कि हमारे झाड़ू झाड़ू पुराना होने लगता है तो एकदम से चिपकू जैसा झाड़ू हो जाता है, देखने में अच्छा नहीं लगता है। तो इसे हम आज नए जैसे बनाने वाले हैं, सिर्फ पानी में डाल करते हैं। यहाँ पे एक बाल्टी पानी ले लिए हैं और पंद्रह मिनट झाड़ू को इस तरीके से डुबो कर छोड़ दीजिए। पंद्रह मिनट के बाद पानी से झाड़ू को निकाल लीजिए। निकालने के बाद अच्छे से पानी इसमें से झाड़ लीजिए और झाड़ने के बाद इसे धूप में डाल दीजिए सूखने के लिए। और सूखने के बाद दोस्तों देखिएगा कि मेरा झाड़ू एकदम से नया जैसा दिखने लगा है। पहले वाला झाड़ू और अब वाला झाड़ू में बहुत ही अंतर दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए, ये है पहले वाला झाड़ू और ये है अब अभी जो हम धो के सुखाए हैं ये झाड़ू। देखिए कितना फूलदार बन गया है, देखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो इस ट्रिक को फॉलो करके अपने झाड़ू को नया बना सकते हैं, देखने में अच्छा लगेगा काफ़ी और हमारा झाड़ू काफ़ी टाइम तक चलेगा। I hope कि टिप्स पसंद आया हो तो लाइक कीजिए। तो देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो नेक्स्ट टिप हमारा है दूध को लेकर। दोस्तों जब भी हम लोग दूध उबालने के लिए चूल्हे पर चढ़ाते हैं तो क्या है ना कि चूल्हे पर दूध को चढ़ा देते हैं, इधर उधर कोई काम करने लगते हैं, तो इसी में क्या होता है कि मेरा दूध उबल कर गिरने वाला होता है। तो यहाँ पे गिरने से बचाने के लिए हमें कोई भी लकड़ी का जो सामान है, जैसा कि बेलन हो, करछी वगैरह हो, वो रख दीजिए। तो क्या है ना कि फ्लेम को कितना भी हाई कर दीजिएगा फिर भी मेरा दूध नहीं उबल के नीचे गिरेगा। ये आजमाया हुआ टिप्स है, बहुत ही ये काम का टिप्स है दोस्तों। यही टिप्स को फॉलो करके हम दूध को अपना उबालते हैं। I hope कि टिप्स पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो नेक्स्ट टिप हमारा है, जब भी हम प्याज छीलते हैं या लहसुन छीलते हैं तो क्या है ना कि हम लहसुन के प्याज के छिलके को हम रख देते हैं, फेंकते नहीं हैं, क्योंकि इनका एक बहुत ही बढ़िया सा सोल्यूशन बनकर तैयार होता है। सोल्यूशन हम बना सकते हैं इसको। तो सोल्यूशन बनाने के लिए यहाँ पे हम छिलका ले लिए हैं, लहसुन का प्याज का छिलका एक हम ले लिए हैं, कॉटन का कपड़ा, और यहाँ पे थोड़ा सा ले लिए हैं बेकिंग सोडा। हाँ दोस्तों, बेकिंग सोडा तो हमारे घर में रहता ही है। और इसको हम यहाँ पे बढ़िया से पकड़ के एक पोटली बना लेंगे और बांधना चाहते हैं तो रस्सी से बांध दीजिए, नहीं तो रबड़ लगा दीजिए। तो यहाँ पे हम एक रबड़ बैंड लगा दे रहे हैं। और रबड़ बैंड लगा के दोस्तों इसे खिड़की हो या दरवाज़ा हो कहीं पर भी टांग दीजिए। ये है बहुत ही बढ़िया सा बन के तैयार हो गया सोल्यूशन। मच्छर और मक्खी भगाने वाला जुगाड़ हो गया दोस्तों। काफ़ी हद तक हमारे जो घर में मच्छर मक्खियाँ आती हैं तो खिड़की के थ्रू आती है, तो इसे खिड़की पे लटका दीजिए। देखिएगा कि हमारे घर में मच्छर मक्खियाँ एक भी नहीं आएंगी। I hope कि पसंद आया हो। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। नेक्स्ट टिप हमारा है दोस्तों कि हमारे घर में जब भी पेंट वगैरह होता है, ए, कुछ में कर पेंट कर रहे हैं तो हमारे हाथों में लग जाता है, चाहे तो क्या है ना कि अगर थिनर वगैरह नहीं हो छुड़ाने वाला, जैसा कि हम पेंट को कैसे रिमूव करें हाथ में से, हाथ में लग गया तो थिनर हो नहीं है, मिट्टी तेल नहीं है, थिनर या मिट्टी तेल दो ही चीज़ से ये हमारा जो है ना पेंट हाथ से छूटता है। तो छुटकाने के लिए हम यहाँ पे आज बहुत ही कोई केमिकल यूज नहीं करने वाले हैं, घर का चीज़ से छुड़ाएंगे। जैसा कि दोस्तों हम ब्रश करते हैं, टूथपेस्ट यूज करते हैं colgate, उससे हम छुटका के आप लोगों को हम दिखाएंगे कि अगर हमारे घर में थिनर वगैरह नहीं हो, मिट्टी तेल नहीं हो, तो हम आसानी से पेंट को अपने हाथ से रिमूव कर सकते हैं एक colgate की मदद से। तो हाँ दोस्तों, सही सुना आप लोगों ने, ये बहुत ही बढ़िया जैसा कि छुटकाने वाला ये टिप्स है। यहाँ पे देखिए हम थोड़ा सा colgate लेके हाथ को मल दीजिए, हाथ को इस तरीके से, अगर एक बार में छूटे तो ठीक है, नहीं तो दोबारा भी छुड़ा सकते हैं। और इस तरीके से देखिए रफ करके हाथों से छुड़ा लीजिए, बहुत ही आसानी से एकदम तुरंत ही छूट कर तैयार हो जाएगा। जैसा कि देखिए दोस्तों हमारा हाथ में एक बार में नहीं छूटा तो एक बार और थोड़ा सा ले लीजिए colgate को और इस बार तो पूरा छूट जाएगा। तो ये बहुत ही आजमाया हुआ टिप्स है, बहुत ही बढ़िया सोल्यूशन है कि हमारे घर में अगर नहीं है थिनर वगैरह, मिट्टी तेल, मिट्टी तेल तो अब मिलता नहीं है, तो कैसे हम पेंट को पेंट को अपने हाथों से छुटकाएं, तो ये आसानी से छूट जाएगा दोस्तों। कोई केमिकल यूज नहीं करना है, सिर्फ colgate से। तो हाँ दोस्तों colgate से। तो यहाँ पे देखिए छुटका लिए हैं, मेरा हाथ में आसानी से छुटक गया है। तो ये आजमाया हुआ टिप्स है, आप लोग ज़रूर यूज कीजिएगा। अगर घर में नहीं हो छुटकाने वाला पेंट कोई सोल्यूशन, तो इस सोल्यूशन को ज़रूर याद कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि हम आप लोगों के लिए ईजिली सोल्यूशन वाले वीडियो और टिप्स वाले वीडियो लेकर आती रहती हूँ, ताकि आप लोगों को अगर किसी ने नहीं बताया होगा दोस्तों तो मैं बता रही हूँ कि ये बहुत ही आसान सा टिप्स है, ज़रूर आजमाइएगा, ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। और क्या है दोस्तों कि वीडियो अगर ज़रा से भी यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, और हाँ दोस्तों बताइएगा कि कौन से कोने से हमारा वीडियो देख रहे हैं। ज़रा सा भी यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर कीजिएगा, और न्यू है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों, ताकि इसी तरीके।